पर भी एक अदम्य डर बिठाना है। भारतिय नौसेना का INS विशाल ऐसा ही एक विशाल और शक्तिशाली हत्यार बनने जा रहा है, जिसका मुकाबला करने के लिए दुनिया की किसी भी नौसेना को कई बार सोचना पड़ेगा। वहीं दूसरी और, अमेरिका के पास भी कुछ बहतरीन और आधुनिक तकनीक से लैस एरक्राफ्ट कैरियर्स हैं, जो दुनिया के हर महा सागर में उसकी शक्ति का प्रदर्शन करते हैं। आज हम इस स्क्रिप्ट में INS विशाल और अमेरिकी एरक्राफ्ट कैरियर्स के बीच एक रोमान्चक तुलना करेंगे और जानेंगे कि किसके पास कितना दमखम है। करीब 65,000 टन होगा और यह परमानू उर्जा से संचालित हो सकता है, जिससे इसे समुद्र में लगातार कई दिनों तक ऑपरेट करने की क्षमता मिलेगी। INS विशाल की सबसे खास बात है इसका कैटो बार, कैटपल्ट असिस्टेट टेक आफ बट अरेस्टेड रिकवरी, सिस्टम, जो भारतिय नौसेना के एरक्राफ्ट्स को तेजी से उड़ा सकेगा और लैंडिंग के समय भी सुरक्षा सुनिश्चित करेगा। कैटो बार की तकनीक को फिलहाल अमेरिका, फ्रांस और कुछ अन्य देश ही इस्तिमाल करते हैं और अब भारत भी इसमें शामिल हो सकता है। इस तकनीक के साथ INS विशाल पर तैनात फाइटर जेट्स और अन्य विमानों को आसानी से ओंपरेट किया जा सकेगा, चाहे वह अब जब बात हो रही है एरक्राफ्ट कैरियर्स की, तो अमेरिका को नजरंदाज करना असंभव है। अमेरिका के पास दुनिया का सबसे बड़ा और शक्तिशाली एरक्राफ्ट कैरियर फ्लीट है, जिसमें से प्रत्येक कैरियर करीब 100,000 टन का होता है और इन्हें पूरी तरह से परमानू ऊर्जा से संचालित किया जाता है। अमेरिकी नौसेना का सबसे आधुनिक कैरियर USS Gerald R. Ford क्लास का है, जो अत्याधुनिक कैटो बार तकनीक, नई लैंडिंग तकनीक और Advanced Radar Systems से लैस है। यह कैरियर्स केवल अमेरिका की ताकत का प्रतीक नहीं है, बलकि य यह उसके समर्पन और तकनीकी कोशल का जीता जागता उदाहरण है। आयंस विशाल और अमेरिकी कैरियर्स में तुलना। एक, वजन और आकार। आयंस विशाल का वजन लगभग 65,000 टन है, जबकि अमेरिकी कैरियर्स जैसे USS Gerald R. Ford का वजन 100,000 टन से भी अधिक है। इसका म इस विशाल भारतिय महासागरों और अन्यक्षेत्रों में परियाप्त सामरिक शक्ती प्रदर्शित करने के लिए काफी बड़ा है। टू बॉट से टो बार और इमाल्स तकनीक आई एनस विशाल में के टो बार तकनीक का प्रयोग किया जाएगा, जो इसे बड़े और भार आरी फाइटर जेट्स को ऑंपरेट करने में सक्षम बनाता है। अमेरिका के कैरियर्स में तो पहले से ही चैटो बार तकनीक और एक कदम आगे जाकर इमेल्स, इलेक्रो मैगनेटिक एरक्राफ्ट लांच सिस्टम का उपियोग हो रहा है, जो पारंपरिक तरीकों के और सुरक्षित है। हालांकि INS विशाल में इमेल्स नहीं होगा, पर इसकी कैटो बार प्रणाली भारतिय नौसेना के लिए एक बड़ी उपलब्धी होगी। जो अधिक शमता प्रदान करते हैं। 4. सैन्य रणनीती और उपियोगिता INS विशाल का मुख्य उद्देश्य भारतिय समुद्री क्षेत्र की रक्षा करना और भारतिय नौसेना को हिंद महासागर क्षेत्र में मजबूत बनाना है। जबकि अमेरिकी कैरियर्स के लिए उद्देश ये वैश्विक है। अमेरिका अपने कैरियर्स को दुनिया के किसी भी कोने में तैनात कर सकता है और वे उसकी शक्ती का प्रदर्शन करते हैं। भारत फिलहाल क्षेत्रिय स्तर पर मजबूती बनाए रखने का प्रयास कर रहा है, जबकि अमेरिका अपनी शक्ती के साथ वैश्विक स्तर पर सक्रिय है. 5. परमानु शक्ती INS विशाल को परमानु उर्जा से संचालित करने की योजना है, जिससे यह समुद्र में लंबी अवधी तक बिना किसी इंधन भरने के संचालन कर सकेगा. हालां कि अमेरिकी कैरियर्स पहले से ही परमानु उर्जा से संचालित होते हैं और इनके पास अधिक समय तक समुद्र में रहने की क्षमता होती है. भारत की रणनीती और भविश्य की दिशा आई-एन-एस विशाल का निर्मान केवल भारत की सैन्य क्षमता को बढ़ाने के लिए नहीं किया जा रहा है, बलकि इसका उद्देश्य, देश की सुरक्षा और क्षेत्रिय प्रभुत्व को बढ़ावा देना भी है. भारती ये नौसेना की योजना है कि आई-एन-एस विशाल को नए हत्यारों और तक्नीकों से लैस किया जाए, ताकि वह भविश्य में उभरते खतरों का सामना कर सके. इसके अलावा आई-एन-एस विशाल का निर्मान यह भी दर्शाता है कि भारत अब केवल रक्षा पर निर्भर नहीं, बल्कि आकरामक रणनीती को भी अपना रहा है. अमेरिका और चीन की तरह भारत भी अब खुद को एक प्रमुख समुद्री शक्ती के रूप में स्थापित करना चाहता है. भारत का INS विशाल इस दिशा में एक अहम कदम है, जिससे न केवल भारत की नौसेना की ताकत बढ़ेगी, बल्कि भारतिय समुद्री सुरक्षा भी और सुद्रड होगी. अमेरिकी कैरियर्स के सामने INS विशाल की चुनौती. हालांकि अमेरिका के कैरियर्स का आकार और ताकत INS विशाल से अधिक है, पर भारतिय समुद्री सुरक्षा के लिए INS विशाल परियाप्त है. भारत और अमेरिका के कैरियर्स की तुलना करते समय यह ध्यान में रखना चाहिए कि दोनों का उद्देश्य और इस्तिमाल करने का तरीका अलग है भारत का ध्यान मुख्य रूप से हिंद महासागर क्षेत्र में अपने प्रभाव को बनाए रखने और किसी भी बाहरी खत्रों को रोकने पर है जबकि अमेरिका अपने एयरक्राफ्ट कैरियर्स का उपियोग केवल रक्षा ही नहीं बलकि वैश्विक शक्ति के प्रदर्शन के रूप में करता है INS विशाल और अमेरिकी कैरियर्स की तुलना से यह स्पष्ट होता है कि भारत तेजी से एक मजबूत नौसेना शक्ति के रूप में उभर रहा है INS विशाल के निर्माण से भारत न केवल अपनी सैन्यक शमता में व्रिध्ध करेगा बलकि अपने पडोसी देशों को भी एक संदेश देगा कि वह अपनी सुरक्षा के लिए किसी भी हद तक जा सकता है वहीं दूसरी ओर अमेरिका के कैरियर्स अपनी श्रेणी में बेजोड हैं और उनका स्थान वैश्विक रक्षा और सामरिक रणनीती में अद्विती यह है INS विशाल के साथ भारत भविश्य में और अधिक उन्नत तक्नीक और बड़े कैरियर्स के निर्मान की दिशा में भी कदम बढ़ा सकता है इससे न केवल भारत की नौसेना ताकत बढ़ेगी बलकि उसकी वैश्विक ताकत का भी प्रतीक बनेगी इस प्रकार INS विशाल भारत के लिए एक गौरव का प्रतीक है जो न केवल अपने देश की रक्षा करेगा बलकि विश्व मंच पर भारत की स्थिती को और मजबूत करेगा झाल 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 झाल